ये सिरफ चार टुकडे रोजाना दूद में मिला लो, सरीर लोहे जैसा मस्बूत बन जाएगा दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसा चमतकारी घरलू नुस्खा लेकर आए हैं जिसका सबसे पहले तो किसी भी त्रहंग का कोई साइल डुफेक्ट नहीं है और जो आपको मिल भी बड़ी ही असानी से चाहता है और जो आपके सरीर की पूरी कमजोरी को बिलकुल जड़ से खतम कर देगा और आपके सरीर के अंदर सांड जैसी ताकत भर देगा जिससे कि आप तहलका मचा देंगे दोस्तों और वो आपको पता है कि तहलका मचाना कैसे है दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी चमतकारिक चीज के बारे में बताएंगे उसके आपने सिर्फ चार दानों को दूद में उबाल कर उसका सेवन करना है और यदिया आप ऐसा करेंगे तब आप देखेंगे कि आपके सरीर के अंदर ताकत बर जाएगी आपके सरीर की हडियां मजबूत बन जाएगी दोस्तों और ये इसके लावा भी बहुत सारी बीमारियों में कार कर है यानि कि आप एक उस्ती लेंगे वो आपके सरीर की ताकत को तो बढ़ाएगी ही साथ में आपको बहुत त्रहें की बीमारियों से भी बचाएगी। इसा ही होता है तो डोक्टरों के चक्र लगाना छोड़कर अपनी डाइट में इस गोखुर को सामिल कर लें। जो सारीरी कमजोरी दूर करके आपके सरीर को फोलाद की तरहें मसबूत बना देगा। गोखुरू भले देखने में कितना भी छोटा क्यों नहीं हो लेकिन बीमारियों पर एक रामबान ओस्ति की तरहें काम करता है। इसे लेने का तरीका भी बिल्कुल सिंपल है। और दोस्तों अगर मैं बात करूँ गोखुरू की तो आयरुवेदिक ओस्तियों में इसका नाम सब से उपर आता है। दोस्तों आपने इसके लिए लेने हैं बड़ा गोखुरू। और ये आपको आपके नजदे की किसी भी पंसारी की सौप से असानी से मिल जाएगा। तो चलिए बताते हैं कि इसका प्रयोग आपने करना कैसे है। दोस्तों आपने क्या करना है कि एक बरतन में एक गिलास दूद को उबलने के लिए आगपार रख देना है। और अब इसमें चार दाने लेकर उनको कूट कर अच्छी तरह से इनका पाउडर बनाकर इस दूद में मिला देना है। चाहे वो कोई भी कमजोरी हो वो बिलकुल जड़ से खतम हो जाएगी दोस्तों। कमजोरी नाम क्या है वो तो आप भूल ही जाएंगे। इसके लावा ये नुस्खा एकजीमा रोग में भी बहुत अधिक लाबकारी है। दोस्तों यदि आपको दिल से जुड़ी कोई भी वीमारी हैं तो उनमें भी ये नुस्खा बहुत अधिक कारगर है। क्योंकि यह है खून में कोलोस्टोल, बलड सुगर और बीपी की समझ्या को दूर करता है। इसे व्यक्ति को नीमित सेवन करना चाहिए इससे आपको डाइबर्टीज में भी फाइदा होगा। आपका सुगर लेवल कंट्रोल में रहेगा। यानि कि इसे सुगर वाले भी ले सकते हैं और विदावट सुगर वाले भी। बस सुगर वालों को ये करना है कि इसको मिलाएं तो इसमें मिठे के लिए आपको कुछ भी नहीं डालना है। और जो without सुगर वाले हैं वो इसमें इस दूद को बना कर इसमें मिसरी मिला सकते हैं बनाते समय या बाद में आग से उतार कर इसमें सहद मिला कर भी सेवन कर सकते हैं पर जो diabetes वाले हैं उनको इस त्रहे सेवन नहीं करना है और दोस्तों ये नुश्खा ना सिरफ इन में काम कर और आपकी इस समझ्या का समधान करता है और दोस्तों सबसे मुखे बात तो ये आपकी रोग परत्रोदक्षमता रोगों से लड़ने की सक्ती को बनाता है जिससे कि आपको कोई भी विमारी और कोई भी वाइरस नहीं लगता इसके लावा दोस्तों ये नुस्का आपके सरीर में हाड़ियों को मजबूत बनाएगा जिससे कि आपको कभी दर्द की समझ्या नहीं होगी कोलोस्टोल को सही करेगा जिससे कि आपको हाड अटेक नहीं आएगा आपका बलेड प्रेसर बिलकुल नॉर्मल बना रहेगा तो दोस्तों देर किस बात की है आप भी आज ही ये चार दाने दूद में मिला कर इनका सेवन करें और फिर देखें चमतकार कि कैसे आपका सरीर सकती साली बन जाएगा तो दोस्तों यह थी हमारी वडियो अगर आपको हमारी वडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वडियो की नोटिकेशन आते रहे ताने वा तुस्ट